हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और ये है Redmi K20 Pro। इसके अंदर इंस्टॉल्ड है MIUI 13.0.6 का एक स्टेबल पोर्ट ROM जो कि बेस्ड है Android 12 के ऊपर और MIUI 13 के ऊपर। तो चलो इस वीडियो के अंदर सभी चीजों के बारे में बात करेंगे, बट उससे पहले प्लीज अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो एंड वीडियो पसंद आए तो डेफिनेटली एक लाइक कर। सबसे पहले इस ROM के अबाउट फोन पेज के ऊपर आते हैं। तो यहाँ पर माई डिवाइस पेज के अंदर अगर आप देखोगे MIUI 13.0.6 यहाँ पर लिखा है और बाय यहाँ पर एक चाइनीज नेम है डेवलपर का जिन्होंने इसको पोर्ट किया है। सो श्योरली मेरे को भी यहाँ पे नहीं पता कि इसका जो डेवलपर है वो कौन है, but device name Redmi K20 आप देख सकते हो। ऑल स्पेक्स के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर मेमोरी एक्सटेंशन वर्किंग मिलेगा। उसके बाद एंड्रॉइड 12 आपको मिल जाता है और जो एंड्रॉइड सिक्योरिटी अपडेट है वो मई 2022 से अपडेटेड है और जो कर्नल है वो आपको यहाँ पर पर्फ का देखने के लिए मिल जाएगा। अब इस ROM के अंदर स्पेशल चीजें क्या है, स्पेशल आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलता। ये एक स्टॉक चाइना ROM आपको मिल जाती है जिसको पोर्ट किया है I think Mi 10 device से, अब मेरे को पक्का नहीं पता, बट यहाँ पे अगर आप देखोगे Wallpaper एंड पर्सनलाइजेशन का सेक्शन है, कुछ भी एक्स्ट्रा वॉलपेपर्स आपको नहीं मिलते। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वगैरह का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, सब कुछ सेम है। डिस्प्ले के अंदर एंटी फ्लिकर मोड का ऑप्शन आपको मिलता है, रीडिंग मोड आपको मिल जाएगा, कलर स्कीम के अंदर वही ऑप्शंस आपको मिलेंगे और यहाँ पर बाकी सब कुछ टिपिकल से ऑप्शंस हैं। साउंड एंड वाइब्रेशन का लुक भी सेम आपको देखने को मिलता है, इसके अंदर भी कोई एक्स्ट्रा फीचर्स नहीं मिलते। साउंड इफेक्ट्स के अंदर आओगे तो हाई फाई ऑडियो का ऑप्शन है जो कि I think आपका वर्क करेगा ईयरफोन्स के साथ में। Then notification and control center के अंदर नया MIUI 13 का कंट्रोल सेंटर है एंड ये काफी स्मूथली वर्क कर रहा है और जो ROM है वो कितनी स्मूथ है वो मैं आपको आगे बताता हूं, बट आपको ये सब चीजें यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। और उसके बाद स्टेटस बार के अंदर भी टिपिकल से वही ऑप्शंस है। होम स्क्रीन के अंदर आओगे सो लेटेस्ट लॉन्चर यहाँ पर इंस्टॉल्ड है जिसके अंदर ये जो है एनिमेशन स्पीड मिल जाती है जिसको मैंने बैलेंस्ड के ऊपर अभी सेटअप कर रखा है और एज आइटम्स इन रिसेंट्स के अंदर सेम चेंजेस आपको मिलेंगे। शो मेमोरी स्टेटस का ऑप्शन है, बाकी सब कुछ सेम है, फिंगरप्रिंट वगैरह आपको मिल जाता है और ये काफी अच्छे से वर्क कर रहा है। एंड ये जो है सिक्योरिटी ऐप आपको ये वाला ये वाला देखने को मिलेगा। और उसके बाद बैटरी के अंदर आओगे सो बैटरी के अंदर वही प्रोफाइल्स हैं, यहाँ पर भी सेम चेंजेस आपको मिल जाएंगे। स्पेशल फीचर्स के अंदर भी चेक करोगे ना तो ये MIUI 13 वाले चाइना ROM के अंदर जो भी फीचर्स होते हैं ना, जितने भी सब के सब आपको यहाँ पर ROM के अंदर मिलेंगे। एक्सपीरियंस की बात करेंगे, first of all app opening closing animation की जो स्पीड है वो काफी अच्छी है। इसको आप फास्ट या फिर जो है थोड़ा स्लो कर सकते हो एनिमेशन स्पीड के अंदर जाके। सो चेक कर सकते हो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर जो है एनिमेशन की स्पीड देखने को मिल जाती है। एनिमेशंस काफी स्मूथ हैं एंड जो ROM है ना वो काफी अच्छे से ऑप्टिमाइज्ड है। सिंस ये एंड्रॉइड 12 का पोर्ट है तो यहाँ पर जो है ऑप्टिमाइजेशन की कमी आपको नहीं मिलती। अगर आप यूआई के एक्सपीरियंस से यहाँ पर चेक करोगे तो जो एक्सपीरियंस है ना वो काफी स्मूथ रहता है, काफी स्मूथ ROM आपको मिलती है, कोई लैग वगैरह आपको यूआई के अंदर नहीं आएगा। बट हाँ स्टिल थोड़ी सी दिक्कत आपको रैम मैनेजमेंट के रिगार्डिंग आ सकती है। कुछ इतने ऐप्स मैंने यहाँ पर जो है ओपन कर रखे हैं और यहाँ पर 947 MB यहाँ पर शो कर रहा है, जो आपकी यहाँ पर फ्री रैम है तो वो 947 MB शो कर रहा है। और जैसे नॉर्मली चेक करेंगे तो 2.2 GB यहाँ पर शो कर रहा है। वैसे नॉर्मली जो है 2.2 GB का तो आपको मेमोरी एक्सटेंशन मिल जाता है जो कि I guess यहाँ पर वर्क करेगा। और लेफ्ट साइड में ऐप वॉल्ट है उसके बाद चाइना का विजेट स्टोर आपको मिलेगा, चाइना का ही आपको थीम स्टोर मिल जाएगा। तो इसको आप एक्सेस करना चाहते हो तो डेफिनेटली कर सकते हो। और फर्स्ट टाइम जब आप ROM को इंस्टॉल कर लेते हो ना, यहाँ पर जो कनेक्टेड वाला सेक्शन है ना, यहाँ पर आपको चाइनीज लैंग्वेज के अंदर ये चीज लिखी हुई देखने को मिलती है। और यहाँ पर जो ऑफ लिखा है ना इस कंट्रोल सेंटर के अंदर, यहाँ पर भी आपको जो है चाइनीज लैंग्वेज के अंदर ये मेंशन मिलती है। बग्स की बात करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल जो बग है वो यहाँ पर मेंशनड है, ऑफलाइन चार्जिंग यहाँ पर वर्क नहीं कर रहा। एंड उसके बाद ना सबसे बड़ा बग मेरे को क्या लगा, यहाँ पर जो गेम टर्बो वो मेरे लिए वर्क नहीं कर रहा एटलीस्ट। जैसे हम इसको ओपन करते हैं तो अभी अगर आप देखोगे ना, यहाँ पर गेम स्पेस लेटेस्ट अपडेटेड हो चुका है, बट बिल्कुल लेटेस्ट आपको नहीं मिलता। ये जो यूआई है सिर्फ यहाँ तक आती है, इसके बाद ये जो स्क्रीन है ना ये टोटली फ्रीज हो जाती है और इसके बाद कोई भी चीज फॉरवर्ड नहीं कर सकते। अब इसके अंदर एक और इशू है, लाइक अगर आप सिक्योरिटी ऐप के अंदर आते हो एंड ऐप इन्फो के अंदर आओगे ना, यहाँ पर आपको रेस्ट्रिक्ट डेटा यूसेज का ऑप्शन मिलता है, जिसके अंदर वाईफाई का ऑप्शन आपको नहीं देखने को मिलता। सो वाईफाई के साथ में मैंने इसको कनेक्ट कर रखा है एंड यहाँ पर कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा। ये एक बग मेरे को मिला है जो कि मैंने अभी एक्स आर ओ जी के एक और जो है प्रीवियस, यहाँ पर मेरे को याद नहीं कौन सा बिल्ड था, बट उसके अंदर भी सेम चीज थी और वहां पर भी गेम टर्बो कुछ ऐसे ही बिहेव कर रहा था मेरे डिवाइस के अंदर। एंड यहाँ पर जो ये वाला डायलॉग बॉक्स है ना, जो आप देख रहे हो पॉपअप, ये भी प्रॉपरली यहाँ पर अलाइंड आपको नहीं मिलता। यहाँ पर थोड़ी सी पैडिंग के अंदर इश्यूज आपको देखने को मिल जाएंगे और वैसे कोई जो है मेजर लैग आपको, सॉरी मेजर इश्यूज आपको नहीं मिलेंगे। ROM काफी अच्छे से डिब्लोटेड है। इवन स्क्रीन रिकॉर्डिंग का भी जो एपीके है ना मैंने इंस्टॉल किया है, यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डर भी आपको देखने को नहीं मिलता इस ROM के अंदर। अब जो है मेजर चेंजेस की बात करेंगे। First of all F two F S इस ROM के अंदर वर्किंग है। आपका जो डिवाइस है आपका यहाँ पर जो है नॉट सर्टिफाइड आपको मिलेगा। इवन वाइड वाइन एल थ्री आपको देखने को मिल जाएगा अगर आप चेक करोगे डी आर एम इन्फो के अंदर। गीक बेंच फाइव के स्कोर्स मैं आपको चेक करवा देता हूँ। सो यहाँ पर जो गीक बेंच फाइव के स्कोर्स हैं सेवन थर्टी सिंगल कोर है एंड twenty five hundred forty seven का आपको मिलेगा मल्टी कोर स्कोर। ये स्कोर्स आपको मिलते हैं गीक बेंच फाइव के ऊपर। और उसके बाद अगर हम चेक करते हैं इसके अंदर यहाँ पर जो है आ, कुछ चीज, चीज़ों को, तो आपको जो है चार्जिंग स्पीड कुछ ऐसी मिलती है अठारह वॉट से, जो कि अच्छी है, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। एंड जो सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ है यहाँ पर 92% तक सीपीयू थ्रॉटल होता है, वन लाख एट्टी फोर थाउजेंड के आसपास मैक्सिमम जीआईपीएस और one lakh seventy four thousand के आसपास एवरेज जीआईपीएस मिलेंगे। और यहाँ पर इन सब चीज़ों को चेक करते टाइम ना मैंने कोई भी जो है गेम टर्बो को ऐड नहीं किया, गेम टर्बो के अंदर इनको ऐड नहीं किया, तो सब कुछ स्टॉक के ऊपर आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। इसका जो स्टॉक कैमरा आपको मिलता है ना वो सेम वही कैमरा है, यहाँ पर अल्ट्रा वाइड वर्क कर रहा है। इवन अगर आप देखोगे फोर के सिक्सटी एफ पी एस वर्किंग है, प्रो मोड ऑप्शन आपको मिल जाएंगे फोर्टी एट मेगा पिक्सल वाले, और पोर्ट्रेट आपका वर्किंग है। इवन आपका जो लास्ट में ऑप्शन हमारे पास होता है वो आप चेक कर सकते हो। टेन एटी पी के ऊपर आप नाइन सिक्सटी एफ पी एस में जो है स्लो मोशन वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हो एंड इसके अंदर कोई इश्यूज नहीं आने वाले। फ्रंट कैमरा काफी अच्छे से वर्क कर रहा था। इवन आप जो है मोड्स को यहाँ पर स्विच करते हो ना तो ज्यादा टाइम आपको नहीं लगता। सो ये जो कैमरा है वो काफी अच्छे से वर्क कर रहा है। आप जी कैम भी ट्राई कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अब बात करेंगे इस ROM के बैटरी कंजप्शन की। तो यहाँ पर एफ के एम को मैंने वैसे ही इनेबल किया था, बट बैकग्राउंड से जब इसको रिमूव करते ना तो जो बैकग्राउंड के अंदर एप्लीकेशंस है वो रिमूव हो जाती हैं, कट हो जाती है, फोर्स क्लोज हो जाती हैं।
इसके चाइना ROM के अंदर, तो उसकी वजह से यहाँ पर मैं आपको स्टैट्स प्रॉपरली नहीं दिखा सकता। सो यहाँ पर ना मेरे को थोड़ा और यूज़ करना पड़ेगा, बट जितना मैंने इसको यूज़ किया है मेरे को कोई भी मेजर इश्यूज नहीं लगे बैटरी के रिगार्डिंग। ऑप्टिमाइजेशन बैटरी की भी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है और अगर आप दो तीन साइकिल्स यूज़ करोगे तो कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली। जो बैटरी बैकअप है वो डेफिनेटली इंप्रूव होने वाला है। अब गेमिंग की भी बात कर लेंगे तो ये जो ROM है यहाँ पर गेमिंग के लिए मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा। ROM के अंदर आपको जो एफपीएस है वो काफ़ी ज़्यादा जो है ड्रॉप देखने को मिलेगा। एफपीएस में काफ़ी ड्रॉप है, इवन थोड़ा सा हीटिंग इश्यूज भी मेरे को लगा था डिवाइस, बट एम्बिएंट टेम्परेचर भी काफ़ी ज़्यादा है आउटसाइड के अंदर, सो उसकी वजह से भी यहाँ पर जो है थोड़ा हीटिंग इश्यूज आ रहे हैं। बट हाँ, आपको दिक्कत आएगी गेमिंग के अंदर। और टच रिस्पॉन्स अच्छा है बट एफपीएस ड्रॉप होता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में थोड़ा सा ज़्यादा होता है और नॉर्मली करोगे तो थोड़ा कम आपको देखने को मिलेगा। सो ये जो ROM है ये गेमिंग के लिए मैं आपको नहीं रिकमेंड करूंगा। नॉर्मली अगर आप यूज़ करना चाहते हो, AOSP से बोर हो चुके हो तो आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो, बट हाँ सेफ्टी नेट वगैरह का इशू आप जो है यहाँ पर ध्यान में रखना, वो चीज़ यहाँ पर आपको नहीं मिलती। और एक चीज़ और है, अगर आप प्ले स्टोर इंस्टॉल करने वाले हो तो आप गेट ऐप्स के अंदर आ जाओ एंड यहाँ पर आते ही आपको यहाँ पर सर्च बार के अंदर जो है कुछ टाइप करना होगा गूगल प्ले। गूगल प्ले टाइप करोगे, जस्ट जो ऐप आपको देखने को मिलेगा ना प्ले स्टोर वाला, उसको अपडेट कर देना। आपको यहाँ पर जो है गूगल प्ले आप टाइप करोगे कुछ इस तरीके से, यहाँ पर ऐप देखने को मिलेगा, जस्ट इसको अपडेट करना और आप गूगल यहाँ जो है गूगल प्ले स्टोर है ना या फिर सर्विसेज है उनको इंस्टॉल कर सकते हो, उनको एक्सेस कर सकते हो। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर।